हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम सीखेंगे शेड्यूल फंड Transfer या पे लेटर के बारे में। तो मान लीजिए हमें किसी को दो या चार दिन बाद या दस दिन बाद या तीस दिन बाद कोई पैसा या फंड को Transfer करना है और हमें लगता है कि हम उस डेट को याद नहीं रख पाएंगे या फिर हम उस दिन कहीं बिज़ी हैं या फिर हम किसी ऐसी लोकेशन पे उस दिन जाने वाले हैं जहाँ पे थोड़ा नेटवर्क का इशू रहता है, मतलब इंटरनेट वहाँ पे सही से काम नहीं करता। तो इस वीडियो में हम शेड्यूल फंड Transfer के बारे में सीखेंगे। तो, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम SBI की YONO SBI ऐप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे हम Yono Pay वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमें कुछ ऑप्शन दिखा रहा है, तो हमें बैंक अकाउंट वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, एक तो अदर अकाउंट्स वाला और नीचे पे ए न्यू Beneficiary वाला। तो अगर आपका Beneficiary पहले से ऐड है तो आप अदर अकाउंट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आपको पहले Beneficiary को ऐड करना होगा। तो आप मेरा Beneficiary को ऐड करने वाला वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। तो मैंने Beneficiary को पहले से ऐड किया हुआ है, तो मैं अदर अकाउंट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपके Beneficiary की यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। तो आप यहाँ पे अपने Beneficiary को सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जितना भी अमाउंट आपको शेड्यूल करना है उसको यहाँ पे एंटर कर लें। एंटर करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कर लें और यहाँ पे रिमार्क में मतलब आप जो आपका फंड Transfer का पर्पज़ है उसको यहाँ पे एंटर कर लेंगे। एंटर करने के बाद आपको उसके नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा पे लेटर, उसके आगे जो चेक बॉक्स बना है उस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद हमें एक न्यू ऑप्शन दिखाई दे रहा है डेट वाला। तो उसके बाद हम यहाँ पे कैलेंडर पे क्लिक करेंगे राइट साइड में। कैलेंडर पे क्लिक करने के बाद हमें हमारे सामने कैलेंडर ओपन हो जाएगा और हम अपनी फंड Transfer को शेड्यूल कर लेंगे। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेंगे। डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे राइट साइड में जो ऑप्शन आ रहा है नेक्स्ट वाला, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक बारी दोबारा से चेक कर लेंगे जो भी डिटेल्स आपने एंटर करी हैं। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पे एंटर कर लेंगे। एंटर करने के बाद सबमिट कर लेंगे।
सबमिट करने के बाद यहाँ पे दिखा रहा है transaction शेड्यूल्ड, मतलब आपकी transaction जो आपने शेड्यूल की थी वो सक्सेसफुली हो चुकी है। तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे शेड्यूल Transfer लिस्ट का एक ऑप्शन और दिखाई दे रहा है। तो आपने जो शेड्यूल transaction की हुई है फंड Transfer की, आप उसको डिलीट भी कर सकते हैं। उसको डिलीट करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे शेड्यूल Transfer लिस्ट पे, जो डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करेंगे और आपकी जो शेड्यूल Transfer है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगी। तो आप भी इसी तरीके से अपना फ़ंड को शेड्यूल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।